समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव आज चंदौली में उस पीड़ित परिवार से मिलने पहुंच रहे हैं, जहां आरोप है कि पुलिस की पिटाई से एक युवती की मौत हो गई। उसकी छोटी बहन जो है वो आप देख सकते हैं कि गंभीर रूप से बीमार है, घर पर ही उसका इलाज चल रहा है और जो परिवार के लोग हैं गमगीन माहौल में बैठे हुए हैं और उन्हें इंतज़ार उस पल का है कि जब अखिलेश यादव यहाँ पहुँचेंगे, उनसे बातचीत करेंगे। सरकार की तरफ से इन्हें बहुत कुछ इंसाफ की उम्मीद नहीं है, लेकिन अखिलेश यादव से इन्हें क्या उम्मीद है ये हम बात करते हैं। जो मृत युवती थी उसके पिता कन्हैया यादव जी हैं, माता जी हैं, परिवार के अन्य लोग हैं, हम बात कर लेते हैं। कन्हैया जी, अखिलेश जी आ रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे आप?
जी हमको तो उम्मीद है कि हमको न्याय मिलेगा, उन्हीं का भरोसा है और तो कोई पार्टियां आई नहीं और ना ही बीजेपी के कोई लोग आए और वो आ रहे हैं तो थोड़ा आशा जगी है, देखिए क्या होता है आगे।
ये बताइए कि सत्ता पक्ष से आपको कि मिलने कोई आया, आप लोगों से कोई हमदर्दी जताई या आपको इंसाफ की उम्मीद है?
जी सत्ता पक्ष के लोग तो हम इंतज़ार कर रहे थे लेकिन अब तक कोई नहीं आया। और हमारे माननीय विधायक जी एक गंदा शब्द का प्रयोग किए हमारे बेटी के ऊपर, उनसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जो शब्द का प्रयोग किए हैं वो आके हमके साबित करें और बताएं कि हमारी बेटी ऐसी थी।
ये बताइए, अखिलेश जी आएंगे तो क्या कहेंगे आप उनसे, क्या बातचीत करेंगे, क्या मांग रखेंगे उनके?
ये मांग तो हमारी यही है कि जो जितने मुजरिम हैं पहले उनको तीन सौ दो के तीन सौ दो लगाया जाए और उनको पहले गिरफ्तार किया जाए। हमारी मांग तो यही है। और उनको गिरफ्तार करने के बाद उनको फांसी की सज़ा दी जाए, यही हमारी मांग है। उनसे भी यही मांग करेंगे।
जो मृत युवती है उसकी माँ भी हमारे साथ हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। बताइए क्या चाहती हैं अब आप?
इंसाफ चाहत, अपने बचवा का इंसाफ चाहते हमारे रानी के इंसाफ दिलावा जा तो ही लोगन का सहारा बा। ऐसे ज़्यादा हम कुछ बोल ना सकी।
लगता है कि अखिलेश यादव आपके इंसाफ की लड़ाई में आपका साथ देंगे?
हाँ, पूरा विश्वास, पूरा विश्वास हो नहीं का बसास हो, नहीं का आसरा बस।
शासन प्रशासन है उससे कोई मदद आपको मिली है या लगता है कि कोई इंसाफ आपके साथ?
नहीं नहीं, ना लगत है, ना लगत है कि उन्होंने से हमके मिली नहीं।
बच्ची का इलाज घर पे ही आप करा रहे हैं, इसकी हालत ठीक नहीं लग रही।
बस विश्वास ना ऐसे करा।
ये अस्पताल में बारह बजे रात को बच्ची गई थी, उसमें बेड पर वहाँ जिला अस्पताल में भर्ती थी और वहाँ प्रशासन थी। उसके बाद बच्ची के पास अन्य लोग वहाँ पहुँच गए थे रात को। ये बच्ची आबादी, इनके दोनों भाई वहाँ सो गए थे। तो हमें संदेह लगा तो हमने सोचा कि आप यहाँ से निकाल कर हम लोग ले चलें, हो सके मेरी ये भी बच्ची की हत्या हो जाए।
तो सरकारी सिस्टम पे भरोसा नहीं है इसलिए आप बच्ची को घर पर लाए, घर पर इलाज करा।
जी जी, वहाँ अस्पताल में जब ये सुरक्षा के बावजूद भी अजनबी लोग पांच लोग पहुँच जाते हैं तो बच्ची की जब नींद टूटती है तो डॉक्टर को बुलवाती है, कहते हैं डॉक्टर जाके इनके भाई को जगाते हैं। तो उस दिन हम डिस्टर्ब हो गए, तो हम सोचे कि नहीं बच्ची को हम घर पर ले चल के इलाज कराएं।
जो मृतक युवती है उसकी जो बहन है उसकी हालत ठीक नहीं लग रही है, घर पर ही ग्लूकोज चढ़ रहा है। डॉक्टर्स की टीम यहाँ पर मौजूद है, डॉक्टर हैं, नर्स यहाँ पर हैं। जो डॉक्टर हैं हम उनसे बात कर लेते हैं कि इसको क्या प्रॉब्लम है और कितनी हालत इनकी, इनको क्या दिक्कत है डॉक्टर साहब?
जब से जो घटना हुई है जिस रात जिस, जिस दिन से उस दिन से इसने कुछ खाया नहीं है। वाइटल्स हमने सारे चेक किए हैं, सभी विद इन नॉर्मल लिमिट हैं, लेकिन ये कुछ खा पी नहीं रही हैं, इसी से इनको कमज़ोरी जैसा ये सब कुछ हो रहा है। तो अगर खा नहीं रही हैं इसीलिए हमने ड्रिप चालू किया है मल्टीविटामिन के साथ। जी।
ये घर पर इनका जो इलाज चल रहा है उसमें ये ठीक हो जाएंगे? अस्पताल भेजने की
नहीं, नहीं, हमने, हमने नहीं, हमने कई बार कहा कि हॉस्पिटल रेफर करने के लिए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, लेकिन ये लोग मना कर रहे हैं। तो जहाँ तक यहाँ मैं सुविधा दे सकता हूँ वहाँ तक मैं अपना यहाँ पे सुविधा देने की कोशिश कर रहा हूँ।
जो परिवार के लोग हैं वो यहाँ इसी कमरे में मौजूद हैं। दो कमरे का ये मकान है, नीचे ये ऊपर ही कमरे में ये बच्ची जो है जो बीमार है, ड्रिप चढ़ रही, यहीं पर है। और यहीं पर अखिलेश यादव आएंगे, जो पीड़ित परिजन हैं उनसे मुलाकात करेंगे, इस बच्ची का हाल जानेंगे। और परिवार वालों का साफ तौर पर कहना है कि उन्हें जो शासन प्रशासन है उस पर कतई भरोसा नहीं है और अखिलेश यादव से ये उम्मीद है कि वो उनकी लड़ाई में उनका साथ देंगे और बेटी की जो मौत हुई है उसको ये हत्या बता रहे हैं और इनका साफ कहना है कि हत्या और जो भी लोग दोषी हैं उनको फांसी की सज़ा दी जाए, कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। अपने सहयोगी शशांक और कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Chandauli.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।